नमस्कार मित्रों, जोहार। झारखंड अधिबद्ध परिषद रांची द्वारा पंजीयन के संबंध में विशेष सूचना जारी की गई है जो तेरह नौ दो हज़ार तेईस का है। इसमें बताया गया है कि पंजीयन के समय बहुत सारी गलतियां हो जाती है, कभी पिता के नाम में, कभी माता के नाम में। तो इन गलतियों को हम लोग कैसे ख़त्म करेंगे उसी का दिशा निर्देश इस पत्र के माध्यम से बताया गया है। क्या क्या करना है वो सारा चीज़ इसमें लिखा हुआ है जिससे गलती ना हो। विषय है आपका माध्यमिक एवं इंटरमीडिएट परीक्षा हेतु त्रुटि रहित पंजीयन के संबंध में। कहना है कि उपयुक्त विषयक निर्देशानुसार अंकित करना है कि माध्यमिक एवं इंटरमीडिएट परीक्षा हेतु पंजीयन की कार्रवाई क्रमशः कक्षा नौ एवं ग्यारह में की जाती है। मतलब पंजीयन का कार्य जो है वो नाइन्थ क्लास में और इलेवेंथ क्लास में होता है। प्रत्येक वर्ष पंजीयन की कार्रवाई समाप्त होने के उपरांत त्रुटि संशोधन के अनुरोध प्राप्त होते रहते हैं। मतलब पंजीयन जब समाप्त हो जाता है तो पता चलता है कि इसका नाम में गलती है, उसका नाम में गलती है, यहाँ गलती हो गया। तो इस तरह का बहुत सारा संशोधन का अनुरोध प्राप्त होता है JAC को। संशोधन से संबंधित कार्रवाई करने में परिषद को अनावश्यक परेशानी का सामना करना पड़ता है। सभ्यक विचारोपरांत त्रुटि रहित पंजीयन की कार्रवाई करने के लिए पंजीयन प्रक्रिया में कुछ बदलाव किए जाने का निर्णय लिया गया है। मतलब बैठकर ये निर्णय लिया गया है कि इस त्रुटि को हम लोग कैसे ख़त्म करेंगे, कैसे कम करेंगे। आगामी पंजीयन की कार्रवाई निम्न प्रक्रिया के अनुसार संपादित की जाएगी। अब जो पंजीयन होगा इस बार, इस वर्ष से नाइन्थ और इलेवेंथ में, वो इस प्रक्रिया के अंतर्गत होगी। पहला आपको करना क्या है तो विद्यालय या महाविद्यालय के नामांकन पंजी का संधारण हिंदी एवं अंग्रेजी दोनों भाषाओं में किया जाएगा। मतलब जो बच्चा का नाम, पिता का नाम, ये सब जो होता है वो हिंदी में भी लिखना है, इंग्लिश में भी लिखना है। परिषद द्वारा सर्वप्रथम एक list of student for registration examination L O S संबंधी प्रपत्र ऑनलाइन जारी किया जाएगा। मतलब एक प्रपत्र जारी किया जाएगा ऑनलाइन, एक तरह का लिस्ट होगा जो इस वीडियो के अंतिम में आपको बता देंगे कैसा लिस्ट रहेगा, वो जारी करेगा। विद्यालय द्वारा इस प्रपत्र में नामांकन पंजी के आधार पर सभी छात्र छात्राओं का डाटा अंग्रेजी में भरा जाएगा। इस प्रक्रिया हेतु दस दिनों का समय निर्धारित किया जाएगा। मतलब उसमें जितना भी बच्चा आपके नाइन्थ क्लास में चाहे इलेवेंथ क्लास में नामांकित है, उनका डिटेल आपको इंग्लिश में उस प्रपत्र में भर देना है, वो भी ऑनलाइन।
उक्त एल ओ सी को संबंधित विद्यालय प्रधान, वर्ग शिक्षक तथा लिपिक प्रतिहस्ताक्षरित कर सत्यापित करेंगे। भरने के बाद आपको उसका प्रिंट निकाल लेना है और उसमें जो प्रधाना प्रधान होंगे विद्यालय के, वर्ग शिक्षक होंगे और जो क्लर्क होंगे वो उसमें साइन करेंगे और सत्यापित करेंगे कि इसमें किसी तरह की गलती नहीं है। पंजीयन के लिए परिषद द्वारा छात्र छात्राओं के लिए स्टूडेंट इंफॉर्मेशन शीट ऑनलाइन जारी किया जाएगा। विद्यालय इस इंफॉर्मेशन शीट को डाउनलोड कर सभी संबंधित छात्र छात्राओं को हस्तगत कराना सुनिश्चित करेंगे। मतलब उस लिस्ट को निकाल लेना है, उसमें साइन करना है और सभी बच्चों को वो दिखाना है और प्रत्येक बच्चे का उसमें साइन भी लेना है। मतलब साइन कैसे लेना है कि बच्चा अपना सब चीज़ मिला लेगा, सब चीज़ देख लेगा कि सब सही है, वो साइन कर देगा। संधारित L O L O S से छात्र छात्राओं द्वारा भरे गए स्टूडेंट इंफॉर्मेशन शीट का मिलान किया जाएगा। यदि किसी प्रकार का विभेद प्रकट होता है तो उसका निराकरण तत्काल कर लेना आवश्यक होगा। अगर उसमें किसी तरह का गलती अगर पकड़ाता है तो उसको उसी समय दूर कर लेना है। इस मिलान प्रक्रिया के लिए विद्यालय स्तर पर विद्यालय प्रभारी द्वारा एक नोडल पदाधिकारी नामित किया जाएगा, जिसकी सूचना जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय को दी जाएगी। सब चीज़ का रख रखाव देख देख रेख करने के लिए प्रधानाध्यापक के अलावा एक नोडल शिक्षक होंगे जो सभी चीज़ का मॉनिटर करेंगे। वो देखेंगे कि सभी सही से भरा जा रहा है कि नहीं, कहाँ गलती है कहाँ नहीं गलती है, और उसका लेटर बनाकर आपको जिला शिक्षा कार्यालय में भी जमा करना होगा, मतलब उस शिक्षक का नाम। परिषद द्वारा पंजीयन की प्रक्रिया प्रारंभ किए जाने के बाद विद्यालय स्तर पर तैयार किए गए एल ओ एस एवं स्टूडेंट इंफॉर्मेशन शीट के आधार पर डाटा अपलोड किया जाएगा। उसके बाद एल ओ एस में जब त्रुटि सब मतलब दूर कर दिया जाएगा, सभी गलती को दूर किया जाएगा, तब उसके बाद स्टूडेंट इंफॉर्मेशन शीट के आधार पर डाटा अपलोड किया जाएगा, मतलब JAC के साइट पर। त्रुटि रहित पंजीयन की कार्रवाई के लिए पंद्रह दिनों का समय निर्धारित होगा। पंजीयन के बाद के सभी छात्र छात्राओं का चेकलिस्ट डाटा डाउनलोड किया जाएगा। जब पंजीयन आप कर देंगे बच्चों का, किसके आधार पर, एल ओ एस के आधार पर ऑनलाइन पंजीयन JAC के साइट पर जब कर देंगे तो उसको सबमिट करने के बाद आपको एक चेकलिस्ट प्राप्त होगा। उस चेकलिस्ट को डाउनलोड कर लेना है। एल ओ एस एवं स्टूडेंट इंफॉर्मेशन शीट से चेकलिस्ट डाटा के मिलान की जिम्मेवारी नोडल पदाधिकारी की होगी। नोडल पदाधिकारी क्या करेंगे कि एल ओ एस जो लिस्ट है और स्टूडेंट इंफॉर्मेशन लिस्ट जो नामांकन के समय बनाया गया था, उस लिस्ट और एल ओ एस लिस्ट से चेक लिस्ट का मिलान कर लेंगे कि सभी स्पेलिंग, नाम ये सब सही है कि नहीं। ये काम नोडल पदाधिकारी का होगा जो प्रधानाध्यापक द्वारा नियुक्त शिक्षक होंगे।
चेकलिस्ट पर विद्यालय प्रधान, नोडल पदाधिकारी, छात्र एवं उसके अभिभावक का हस्ताक्षर कराया जाना आवश्यक होगा। मतलब जब चेकलिस्ट का मिलान हो जाएगा तो आपको विद्यालय के प्रधान मतलब जो हेड है, नोडल पदाधिकारी, छात्र और उसके अभिभावक, पिता, माता, भाई जो अभिभावक होंगे वे सभी उस पर साइन करेंगे कि सब सही है। चेकलिस्ट और एल ओ एस दो प्रति में तैयार की जाएगी। ये दो प्रति में चेकलिस्ट निकलेगा, मतलब दो जो डाउनलोड कीजिएगा उसको दो प्रति में निकाल लीजिएगा। एक प्रति विद्यालय में तथा दूसरी प्रति जिला शिक्षा पदाधिकारी पदाधिकारी कार्यालय में संधारित होगी। मतलब आपको लेटर के माध्यम से उस चेकलिस्ट को जिला शिक्षा पदाधिकारी को देना होगा और एक लिस्ट अपने विद्यालय में रखना होगा। त्रुटि रहित पंजीयन के लिए परिषद द्वारा परीक्षा के पंद्रह दिन पूर्व आवश्यक संशोधन के लिए एक अवसर पुनः प्रदान किया जाएगा। मतलब परीक्षा जब प्रारंभ होगा उसके पंद्रह दिन पहले जब एडमिट कार्ड जो जारी होता है उसके पहले ही आपको फिर एक और मौका दिया जाएगा कि एक बार फाइनली आप मिलान कर लीजिए, कहीं कोई गलती तो नहीं रह गई है। पंजीयन या परीक्षा प्रपत्र भरने की प्रक्रिया समाप्त होने के उपरांत किसी प्रकार के संशोधन के लिए शुल्क देय होगा एवं संबंधित विद्यालय प्रधान तथा संशोधन हेतु नामित नोडल पदाधिकारी पर आवश्यक कार्रवाई भी की जाएगी। मतलब यदि फिर भी पंजीयन में अगर गलती हो जाता है इतना करने के बाद, तो उसके बाद भी अगर सुधार की आवश्यकता पड़ती है बच्चों को तो उसके लिए शुल्क देना होगा JAC को, और जो नोडल शिक्षक होंगे, प्रधानाध्यापक होंगे, उन पर कार्रवाई की जाएगी। विद्यालय महाविद्यालय द्वारा ई विद्यावाहिनी पोर्टल में छात्रों से संबंधित भरी गई विवरण को भी दृष्टिगत रखते हुए पंजीयन के अनुमोदन की कार्रवाई करना सुनिश्चित किया जाए। अनुरोध है कि उपरोक्त पंजीयन प्रक्रिया से संबंधित आवश्यक दिशा निर्देश अपने जिला अंतर्गत सभी विद्यालय महाविद्यालय प्रधान को देना सुनिश्चित किया जाए तथा त्रुटि रहित पंजीयन कराने हेतु आवश्यक कार्रवाई की जाए। मतलब ये जिला शिक्षा पदाधिकारी का जिम्मेदारी है कि वह सभी विद्यालय में एक दिशा निर्देश जारी करे इस पत्र के आधार पर और सभी को ये आदेश दे कि जो पंजीयन करे वो त्रुटि रहित हो। छोटी सी जानकारी थी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक आज्ञा दीजिए, बाय बाय।